Here is we have Ola S1 Pro Gen 2। Gen 2 आपको देखने से Ola S1 Air की तरह ही लग रहा होगा, बट ये Ola S1 Air से लाख टाइम बेटर है और Ola S1 Pro का जो पुराना मॉडल है उससे कितना अच्छा है वो आपको आज की वीडियो में जजमेंट पता चलेगा। क्या इसके लिए रुकना तीन महीना जस्टिफाई है? मैं ऑन delivery की बात कर रहा हूँ, अगर आप delivery लेते हैं तो अभी से लेवा कि तीन महीने के अंदर ही आपको सब कुछ मिलेगा। ऊपर ऊपर से तो आपको S1 air टाइप के दिखेगा, बट अंदर से इसमें कितने चेंजेस किए गए वो सब आपको डीपली एक ही वीडियो में समझा दूंगा। सब कुछ चेंज है, फ्रेम, चेचिस, बैटरी, सब कुछ, इवन मोटर भी अब आपको 11 किलो वाट आवर की देखने को मिलेगी। तो बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। कॉस्ट कटिंग तो बहुत ज़्यादा इसमें की गई है। सबसे पहले मोटर की तरफ अगर हम नज़र मारें तो मोटर इसमें पुरानी वाली जनरेशन में ऐसा आता था। ये है जेन वन का जनरेशन जो हम सबके पास है, Ola S one, S one Pro दोनों में ही सेम मोटर देखने को पड़ता था, जहाँ पे E C U, M C U सब कुछ आपका साथ में रहता था और इतने वायर रहते थे। अब क्या कर दिया गया, ये मोटर को पूरी तरीके से कस्टमाइज़ कर दिया गया। पहले छः पार्ट थे, अब एक ही पार्ट में सब कुछ बिल्ड कर दिया गया, जिससे क्या हुआ, ज़्यादा चीज़ ख़राब होने का टेंशन ख़त्म हो जाएगा। और जो इसका एम सी यू है वो आपका लास्ट में ही दे दिया गया, मतलब अलग से फिक्स हो जाएगा, जिससे ये आपका जगह भी बचाएगा और ईजिली आपको बिगड़ेगा भी नहीं, यानी कि वायर कटने का डर नहीं रहेगा। और जिसकी पीक पावर पहले से तीस परसेंट बढ़ गई है और eleven point five kilo watt hour हो गया। इसमें जीरो टू हंड्रेड अब आपको तो पता ही होगा, कितना नहीं पता तो मैं वीडियो दिखाता हूँ। तो यहाँ पे आपने देखा होगा कि इतनी ज़्यादा टॉप स्पीड ये कवर कर लेता है। पहले से five kilometre four kilometre top speed बढ़ गई, अब आती है 120 किलोमीटर पर आवर की, क्योंकि इसकी मोटर पावर भी इंक्रीज हो गई। सेकंड चीज़ जो इसमें आपको चेंज देखने को मिलेगी वो है इसकी बैटरी। बैटरी जेन वन की पहले आपको कुछ ऐसे देखने को मिलती थी, बट इसमें बहुत सारी चीज़ रिड्यूस कर दी गई, जैसे अननेसेसरी जितने भी चीज़ें पहले से इसकी जो बैटरी वेट है वो तीस परसेंट ज़्यादा लाइटर है, यानी कि हल्की है। ऊपर से इसमें बैटरी मैनेजमेंट सिस्टम पे भी ध्यान दिया कि जिसके वजह से ये ओवर हीट ना हो और अपना मेंटेन ऑटोमेटिक बनाए रखे। पहले क्या होता था, ज़्यादा गर्म होने पे स्क्रीन हैंग हो जाता था और गाड़ी रुक जाती थी। अब ये ऐसा प्रॉब्लम नहीं करेगा क्योंकि पीक पावर भी बढ़ गई है तो बैटरी हीटिंग इशू आता, बट अब कुछ सब कुछ सॉर्टेड कर दिया गया। एलुमिनियम के सेल का प्रोटेक्शन लेयर दिया गया है हमारी लिथियम आयन बैटरी के ऊपर, जो कि बहुत अच्छी बात है। पहले ये नहीं दिया जाता था, जिसके वजह से आग लगते ही पूरी बैटरी जल के खाक हो जाती थी। अभी भी आग लग सकती है, बैटरी गाड़ी तो लगेगा ही, बट उतना चांसेस नहीं, और पूरी तरीके से इसको कवर कर दिया गया और ये बिल्कुल भी सेफ है, आपकी गाड़ी को इम्पैक्ट नहीं करेगा। इसका फ़ायदा आपको क्या देखने को पड़ेगा, जैसे ही आप अपनी गाड़ी को चार्जिंग पे लगाओगे तो हर Ev का एक चार्जिंग लिमिट होता है, कि आप इसको वन थाउजेंड टाइप चार्ज कर सकते हो, जिसको हम चार्जिंग साइकिल बोलते हैं। वो कंप्लीट होने पे आपकी बैटरी पूरी तरीके से डेड हो जाती है। तो ये ऐसा प्रॉब्लम नहीं आने देगा, आपकी बैटरी को सेव करके रखेगा, ओवर चार्ज होने से बचाएगा। और बहुत सारे एडवांस फीचर जिससे बैटरी कूल रहेगी और अलग-अलग कंडीशन में, पानी में हो गया, गर्मी में हो गया, सर्वाइव करेगी पुरानी वाली बैटरी से।
और
जैसे रेंज का इशू आता था कि बीस परसेंट दिखा रहा है पर गाड़ी डेड हो जा रही है, या चालीस परसेंट दिखा रहा है पर चल रही है बहुत ही लिमिटेड किलोमीटर, अब वो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, एक्यूरेट रेंज आपको देखने को मिलेगी। अब इसके अंदर के पार्ट्स की तरफ अगर हम नज़र जा रहे हैं, पहले अननेसेसरी हमको बहुत सारे पार्ट्स देखने को मिलते थे जो कि अननेसेसरी नहीं थे, बट उनकी जगह बेमतलब की खाई जा रही थी। अब पहले आठ जगह कंपोनेंट देखने को मिलते थे, अब उन सबको ट्रांसफ़र करके बहुत ही लिमिटेड दो से तीन में ही कर दिया गया। अब जितने भी कंपोनेंट है, यहाँ पे सीट हो गया, आपका मीटर हो गया, बैटरी हो गया, मोटर हो गया, सब कुछ अब आपका अपने एक प्लेस में रहेगा। इससे इसकी फ्रेम की जो वेट है वो चालीस परसेंट लेस हो गई है और ये हल्का हो गया। अब हल्का होने का फ़ायदा आपकी गाड़ी अच्छी रेंज देगी, अच्छे से चलेगी और पुराने वाले एस वन प्रो के कंपैरिजन में ये बहुत बेटर रहने वाला है, क्योंकि इसमें बहुत सारे बॉडी से पार्ट्स को निकाल देंगे, जो एक्स्ट्रा और फालतू पार्ट्स है उसको निकाल देंगे। इससे आपकी गाड़ी का ओवरऑल जो वेट है वो पुरानी वाली के कंपैरिजन एट परसेंट डाउन हो गया है। पहले आपको वन ट्वेंटी वन के जी देखने को मिलता था वेट, अब इसका वेट हो गया one hundred sixteen K G. Lighter weight है तो आपको रेंज भी अच्छा खासा मिलेगा, बट ऐसा नहीं कि गाड़ी आपकी मजबूत नहीं है, मजबूत है, वो आपको समझ आएगा इसके चेचिस से। पहले चेचिस में अननेसेसरी के बहुत सारे अलग अलग तरीके के पार्ट डाले जाते थे, अब इसको क्या कर दिया गया, इसके जितने भी फ्रेम एलिमेंट है उसको हटा के सिंपल सा सिंगल फ्रेम में ही आपको एक्स्ट्रा मजबूत वाली लेयर दे दी गई है, जैसा कि यहाँ पे एनिमेटेड वीडियो में आपको शोकेस कर रहा होगा। ऐसा आप नहीं सोचना कि ये पुरानी वाली से और हल्की होगी, बेकार होगी, टूट जाएगी, उससे लाख टाइम बेटर है। हालांकि एल्युमिनियम फ्रेम का इस्तेमाल इसमें किया गया, बट ये अंदर का इसमें बॉडी अच्छा खासा है। ऊपर बॉडी की बात हम वीडियो को एंड में करेंगे। अब आपका ये सिंपल सा जो दिखने का लग रहा है, ज़्यादा तामझाम भी नहीं, हल्के के साथ साथ ये बहुत स्ट्रॉन्ग है, आपको बिल्कुल भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। तो ये सब कुछ मिला के हमारा एस वन का एस वन प्रो का जेन टू तैयार होता है। अब अपर फ्रेम की हम बात करते हैं। अपर फ्रेम आपको पहले जैसा ही देखने को मिलेगा, क्योंकि उसमें आपकी क्वालिटी वैसे ही रहेगी। जो प्लास्टिक क्वालिटी आती है, स्टैंड क्वालिटी आती है, वो सब कुछ स्टील सेम ही आपको देखने को मिलने वाली है। बॉडी की वेट हल्की हुई है, ग्राउंड क्लियरेंस को इंक्रीज़ कर दिया गया है और साथ ही में इसमें सीट की जो कैपेसिटी है वो थोड़ी सी बढ़ा दी गई है और यहाँ पे फ्लैट फुट रेस्ट दे दिया गया। और पीछे में जो वो है आपका हैंडल बार, वो मेरे को थोड़ा सा ऑड लग रहा है, क्योंकि इतनी महंगी गाड़ी है, थोड़ा सा अच्छा खासा डिज़ाइन का उसको करना चाहिए था, बट वो सिंपल सा लोहे टाइप का लग रहा है। बाकी हेडलाइट आपको सेम ही देखने को मिलने वाली है, सेम डी आर एल रहेगा, लो बीम हाई बीम हर कंडीशन में सेम वर्क करेगा। अब मैं कह रहा था एस वन एयर जैसा ही इसमें बॉडी फ्रेम है या एस वन से अलग है, तो भाई बिल्कुल एस वन एयर वाला ही बॉडी फ्रेम है। जो क्वालिटी आपको एस वन एयर के बॉडी में देखने को मिलती है सेम क्वालिटी देखने को मिलेगी। अठारह बीस का फ़र्क हो सकता है, बट पुरानी वाली जैसा ही है, क्योंकि पुरानी वाली का भी कलर आराम से डाउन हो जाता है। अगर आप रेड लोगे, वाइट लोगे तो कलर हल्का हल्का डाउन होना चालू हो जाता है।
इवन मैं अपने आगे में थोड़ा सा केयरिंग लगाया हूँ, उसके बाद भी वहाँ का पूरा कलर फेड हो गया है। मेरे मिरर में जिनको पता होगा वहाँ पे छोटा सा की चेन लगा, वहाँ का पूरा कलर आराम से उड़ गया। तो इसका कलर क्वालिटी अभी भी वैसा ही है। बाकी स्टैंड भी आपको सेम देखने को मिलेगा, साइड स्टैंड जो कि सबसे ज़्यादा नाजुक इसके गाड़ी में वही है, उसको तो कम से कम चेंज करना था। बट एक चीज़ फ़ायदा होगा, अगर आप इसमें डबल स्टैंड लगाते हो तो आपके लिए बहुत बेनिफिट होगा, वो टकराएगा नहीं। ये ग्राउंड क्लियरेंस आप देख सकते हैं बहुत अच्छा खासा मिल रहा है यहाँ पे। अब करते हैं हम लोग इसका मेन टॉपिक, जो कि इसकी जो Price रिडक्शन हुई है और जितने फीचर आने वाले हैं वो इस Price रेंज में जस्टिफाई है कि नहीं है, क्योंकि ये Gen 2 अब आपको पड़ेगा one lakh forty seven thousand five hundred rupees का, और इसका on road price कितना होता है वो भी मैं आपको कैलकुलेट करके बताता हूँ।
तो अगर यहाँ तक वीडियो देख ली हो तो मेरा सेकंड चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो, उसमें भी बहुत मेहनत करके मैं कंटेंट बना रहा हूँ, तो उसका लिंक मैं यहाँ पे नीचे दे दूँगा डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन में, उसको भी जाके आप लोग सब्सक्राइब कर देना, उसमें भी अपना प्यार दिखाना।
तो आप जल्दी से जाके नीचे कमेंट सेक्शन में टैप करो, फिर मेरा नया चैनल खुलेगा, उसको सब्सक्राइब करके आ जाओ। अब हम चलते हैं इसके Price की तरफ। इसका जो on road price रहेगा वो रहेगा आपका one lakh sixty thousand almost, क्योंकि वन फोर्टी सेवन का ये गाड़ी है। उसके बाद इसमें ग्यारह हज़ार का इंश्योरेंस होगा और साथ ही में आपका R T O handling charges लगते लगते ये पड़ेगा आपको वन सिक्सटी, जो कि वर्थ है। मैं बोल रहा हूँ इसमें बहुत ज़्यादा वर्थ है, पुरानी वाली के कंपैरिजन में ये आपकी गाड़ी आपको लाख टाइम बेटर है। तो मेरे सजेशन के हिसाब से मैं जितना ऑब्जर्व किया हूँ, S1 Pro का जो जेन वन है उसको बिल्कुल भी मत लेना। अगर आपको डिस्काउंट में मिल रहा है दस पंद्रह हज़ार तो लेना, वरना आप इसकी तरफ जाओ, उसमें भी आपको एक पचास फूकना ही पड़ेगा। उससे अच्छा आपको ये वाली बॉडी ज़्यादा बेटर प्रीफर करेगी। लुक के ऊपर डिपेंड करता है अब आपको कौन सा पसंद है, तो बिल्कुल भी कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। दोनों ही गाड़ी आपकी बेस्ट है, बट ये वाली सुपर्ब है तो इसको लेना ज़्यादा बेटर है, भले दो महीना वेट कर लो। होप करता हूँ वीडियो अच्छा लगा तो दोनों चैनल सब्सक्राइब कर देना, मेरे नीचे लिंक दिया गया, और इसको भी सब्सक्राइब कर दो, लाइक कर दो, शेयर कर दो। Thanks for watching.